दोस्तों नमस्कार, hindi ki bindi चैनल पर आप सबका स्वागत है। मैं हूं डॉक्टर प्रदीप प्रसन्न और आप भी प्रसन्न होंगे ऐसा मुझे विश्वास है। तो आइए आज हिंदी व्याकरण, हिंदी भाषा, हिंदी साहित्य में कुछ नई बातें सीखते हैं।
विद्यार्थियों, आज की वीडियो में बना रहे हैं कक्षा आठ की हिंदी की पाठ्यपुस्तक-वसंत के छठे पाठ भगवान के डाकिए से। यह एक बहुत ही लघु कविता है, छोटी कविता है, जिसे रामधारी सिंह दिनकर, जो हिंदी के बहुत ही यशस्वी कवि हुए हैं, उन्होंने लिखी है। इस वीडियो में हम इस कविता को पढ़ेंगे। कविता को पढ़ने के साथ-साथ उसका अर्थ, उसका भाव और व्याख्या सहित उसका विश्लेषण करेंगे। तो हम दूसरे वीडियो में फिर इस पाठ के प्रश्नों के उत्तर आपको बताएंगे। तो वीडियो प्रारंभ करें उससे पहले आप सबसे निवेदन है, यदि आप पूरी हिंदी की पाठ्यपुस्तक देखना चाहते हैं, पढ़ना चाहते हैं, समझना चाहते हैं और साथ ही अन्य हिंदी की जानकारी लेना चाहते हैं तो hindi ki bindi चैनल को यदि आपने सब्सक्राइब कर रखा है तो बहुत बहुत धन्यवाद, और यदि नहीं किया है तो उसे सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकॉन को भी दबा दीजिए ताकि सारी जो वीडियो बने उनकी सूचनाएं आप तक पहुंच जाएं। तो आइए हम शुरू करते हैं आज की वीडियो। भगवान के डाकिए। सबसे पहली बात तो ये भगवान के डाकिए कहा किसे गया है? डाकिया यानी कि पोस्टमैन, जो कि चिट्ठियां आदान प्रदान करता है, एक स्थान से दूसरे स्थान तक ले जाता है। दरअसल यहाँ पर जो डाकिए हैं वो पक्षी और बादल हैं, ये भगवान के डाकिए हैं। आज जब हम देखते हैं तो हमारे जो मोबाइल फ़ोन्स हैं, इंटरनेट है, उसके माध्यम से हमारे मैसेज, सूचनाएं एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति तक, चाहे वो कितनी भी दूर बैठा हो, तुरंत पहुंच जाती हैं। लेकिन पहले डाक के द्वारा चीज़ें जाती थी। हालांकि डाक अभी भी बंद नहीं हुई है, पोस्ट विभाग अभी भी बंद नहीं हुआ है, चल रहा है और बहुत सारी चीज़ें अभी उनके माध्यम से जाती हैं। जैसे कि ख़ास तौर से रक्षाबंधन के पर्व पर दूर दराज में रहने वाली बहनें अपने भाई के लिए रक्षा का सूत्र राखियाँ भेजती हैं। बहुत सारे लोग दीपावली के अवसर पर, ईद के अवसर पर मिठाइयाँ भेजते हैं अपने परिजनों को जब दूर रहते हैं तो किसी कारण से या विदेश में हो तो भी। मनी ऑर्डर भी अभी भी कई जगह भेजा जाता है। उसके अलावा जो पुस्तकें हैं, मैगजीन्स हैं, वो अभी डाक के द्वारा भेजी जाती हैं। तो पक्षी और बादल ये भगवान के डाकिए हैं, ये क्या संदेश लाते हैं मनुष्यों के लिए, प्रकृति के लिए, जीव जंतुओं के लिए? ये उसी तरह से पोस्टमैन की तरह, डाकिए की तरह काम करते हैं। और ये क्या करते हैं, जो एक महादेश से दूसरे महादेश को जाते हैं। जैसे हमने बताया कि एक डाकिया, एक पोस्टमैन जब कोई वस्तु, कोई डाक, कोई पोस्ट, कोई चिट्ठी, कोई पत्री, कोई किताब एक स्थान से दूसरे स्थान पर भेजते हैं, तो ठीक ऐसे ही ये पक्षी भी, ये बादल भी एक देश से दूसरे देश को चले जाते हैं। इनके ऊपर कोई पहरा नहीं है, कोई बंधन नहीं है। एक राज्य से दूसरे राज्य में चले जाते हैं। लेकिन इतना ज़रूर है कि ये लौट भी आते हैं कुछ समय बाद अपने स्थान पर, क्योंकि ये पहचानते हैं। लेकिन हम बादलों तक जाते हैं, पक्षी बादलों तक जाते हैं, बादल पृथ्वी पर आते हैं। तो ये जो आदान प्रदान है एक दूसरे के माध्यम से संदेश देने का, ये पक्षी और बादल करते हैं और एक तरह से ईश्वरीय भगवान का संदेश हम तक, आम जो जनों तक, दूर दराज में बैठे हुए दूसरे देश के लोगों तक पहुंचाते हैं। और हम तो समझ नहीं पाते हैं, मगर उनकी लाई चिट्ठियां पेड़ पौधे, पानी और पहाड़ बाँचते हैं। पशु पक्षियों की भाषा मनुष्य नहीं समझता है, कुछ शब्द कुछ वाक्य हो सकता है समझता हो, और ठीक ऐसे ही कुछ शब्द कुछ वाक्य पशु पक्षी भी मनुष्य के समझते हो, लेकिन पूर्णतः नहीं। लेकिन ये पक्षी और बादल जब भगवान का संदेश लाते हैं तो इनकी क्या मनसा है, क्या स्थिति है, ये पेड़ पौधे, पानी, पहाड़, प्रकृति, ये धरती, ये सब समझते हैं कि ये क्या चाहते हैं, क्या लाते हैं, क्योंकि इनके भावों को ये समझने के आधार पर ही चीज़ें लाते हैं। जैसे कि हवा चलती है, हवा से, पक्षियों से, पुष्पों के परागकण इधर से उधर होते हैं तो वो पहुँचते हैं। पहाड़ों पर पत्तियाँ, कुछ बीज अंकुरण हवा के माध्यम से उड़ कर के आते हैं और पहाड़ों पर पौधे जब बारिश होती है तो उगते हैं। तो ऐसे धीरे धीरे एक स्थान से दूसरे स्थान तक चीज़ें आ, आती हैं, जाती हैं और ये पेड़ पौधे इन सब चीज़ों को जब एहसास करते हैं और मनुष्य जब वहाँ पर जाता है तो वो प्रकृति की सौम्य छटा को देख करके निश्चित रूप से प्रफुल्लित होता है और तब उसकी समझ में आता है कि ये कैसे हुआ। तो ये पक्षी और बादल रूपी जो भगवान के डाकिए हैं, उनके द्वारा ये चिट्ठियाँ लाई गई हैं जो कि इस पूरे प्राकृतिक वातावरण को सौम्य सुंदर बनाने में सहयोग करती हैं। आगे रामधारी सिंह दिनकर जी लिखते हैं, हम तो केवल यह आंकते हैं कि एक देश की धरती दूसरे देश को सुगंध भेजती है। हम तो सिर्फ ये देखते हैं, आंकते हैं, यानी कि अनुमान लगाते हैं कि जब ये बादल और पक्षी उड़ करके एक देश से दूसरे देश की ओर जाते हैं तो ऐसा महसूस होता है जैसे कि वहाँ की सुगंध यहाँ आ रही हो और यहाँ की महक अन्यत्र कहीं जा रही हो। तो ये जब हम महसूस करते हैं तो निश्चित रूप से हवा लगता है। और आगे कभी लिखते हैं, और वह सौरभ हवा में तैरते हुए, सौरभ यानी कि खुशबू, महक, पक्षियों की पांखों पर तिरता है। वह सुंदर सुगंध महक पक्षियों की पांखों पर तिरता हुआ इधर से उधर, यहाँ से वहाँ गमन करता है, प्रस्थान करता है, जाता है और एक देश का भाप दूसरे देश में पानी बनकर गिरता है। निश्चित रूप से आप देखते होंगे कि जब बहुत तेज़ गर्मी पड़ती है, आपने विज्ञान में पढ़ा भी होगा, तो धूप पानी को सोखती है और वो पानी एक तरह से बादल के पास एकत्रित हो जाता है। ऐसे ही जब हम पानी को उबालते हैं या कोई तरल पदार्थ हम उबालते हैं तो वो भाप बनकर के उड़ता है। तो एक तरह से पानी, वो तरल पदार्थ ऊपर उड़ रहा है और कहाँ जाता है? बादलों में एकत्रित हो जाता है। फिर आप देखते हैं बादल इधर से उधर घूमते हैं, प्रतिदिन घूमते हैं। जब बारिश का मौसम होता है, थोड़ी हवा तेज़ चलती है तो तेज़ गति से घूमते हैं, वरना धीमी गति से घूमते रहते हैं। तो आपके यहाँ से उड़ा हुआ भाप बादल के पास एकत्रित हो जाता है। बादल वहाँ से चल करके दूसरे राज्य या दूसरे देश में जा करके जब बारिश का मौसम होता है तो वही भाप पानी बनकर वहाँ गिर जाता है, बरस जाता है। तो एक तरह से एक स्थान से दूसरे स्थान पर पानी किस तरह से गमन करता है, इसका एक उदाहरण है कि एक देश का भाप दूसरे देश में पानी बनकर गिरता है।
तो ये कौन ले जाता है? ये बादल ले जाते हैं। तो बादल इस तरह से एक जगह की चिट्ठी दूसरी जगह पर ले जाते हैं। और पक्षी किस तरह से ले जाते हैं? सौरभ पराग के कणों को, खुशबू को, महक को, बीज को, पौधों को, तो इस तरह से वो आदान प्रदान करते हैं। तो ये भगवान के डाकिए पक्षी और बादल एक देश से, एक धरती से, एक राज्य से, एक जगह से दूसरी जगह पर, दूसरे देश, दूसरे राज्य, दूसरे स्थान पर इस तरह से चिट्ठियाँ भेजते हैं। और मनुष्य कम, लेकिन पेड़ पौधे, पहाड़, यानी कि पूरी प्रकृति इन चिट्ठियों को अधिक सहज रूप से बाँच पाती है। तो रामधारी सिंह दिनकर द्वारा लिखी हुई बहुत ही सुंदर और बहुत ही लघु ये कविता, जो निश्चित रूप से एक छोटी कविता होकर के भी बड़ा संदेश देती है, हमें इससे प्रेरणा लेनी चाहिए। तो विद्यार्थियों, आपने वीडियो पूरी देखी, इसके लिए धन्यवाद। निश्चित रूप से वीडियो आपके लिए लाभान्वित होगी। आशा करते हैं कि वीडियो आपको अच्छी लगी होगी, और यदि अच्छी लगी है तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट्स कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। आपके मन में कोई सवाल, कोई जिज्ञासा, कोई प्रश्न हो तो आप कमेंट्स के माध्यम से बताइए, हम उसका निदान करने का प्रयास करेंगे। और आज की वीडियो में इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ फिर मिलते हैं। तब तक के लिए शुक्रिया, नमस्कार।